तो यार बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि कौन सा लैपटॉप खरीदना है, अब कॉलेजेस वगैरह भी खुलने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर जल्दी से बहुत ही straight and to the point एक वीडियो बनाना चाहता था। क्विक पहला फैक्ट आप लोगों के सामने रखूँगा और वो ये है कि अगर आप लोग पैसा खर्च करते हो तो आपको अच्छा लैपटॉप मिलेगा। अगर आप लोग अट्ठाईस हज़ार, पैंतीस हज़ार, तीस हज़ार के बजट पे हो तो शायद आपको एक ठीक ठाक लैपटॉप मिल जाए, लेकिन आपको जो दी बेस्ट एक्सपीरियंस होता है जिसमें कि आप एडिटिंग भी कर पाओ, आप लोग गेमिंग भी कर पाओ, आप लोग और भी बहुत सारे काम कर पाओ, ये सारी की सारी चीज़ें आपको शायद ना मिल पाए अगर आपका बजट पच्चीस तीस हज़ार का है। ऐसे बजट में मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लोग एक पीसी बिल्ड कर लो। अब अगर आप लोग एक अच्छा लैपटॉप लेना चाहते हो तो मैं सजेस्ट करूँगा एक अच्छा बजट रखो, अगर आप लोग रख सकते हो तो। उसका रीज़न ये है कि सबसे पहले तो आप एडिटिंग करोगे या नहीं करोगे आपको खुद नहीं पता अभी, ठीक है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप ये सोचते हो कि यार मैं तो एडिटिंग करता ही नहीं हूँ, मैं तो वीडियोस बनाऊँगा ही नहीं कभी लाइफ में, मैं तो कभी लेटर से मशीन लर्निंग करूँगा ही नहीं, मैं तो एंड्रॉयड डेवलपमेंट करूँगा ही नहीं, आपको पता नहीं चलेगा। अगर आप लोग अभी फर्स्ट ईयर में हो तो शायद थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में, फिफ्थ ईयर में आप शायद करो, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ ये बात। और दूसरा फैक्ट ये है कि अगर आप लोगों ने पैसे खर्च करे तो उसका मतलब ये नहीं है कि आपको एक अच्छा लैपटॉप मिलेगा। There is just no guarantee. मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, कोई गारंटी नहीं है कि आप लोगों को एक अच्छा लैपटॉप मिले अगर आप लोगों ने पैसे खर्च किए हैं। इसलिए मैंने एक लिस्ट बनाई है, थोड़े से महंगे लैपटॉप्स हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को, जो लोग फंसे हुए हैं, जो लोग पैसे भी खर्च करना चाहते हैं उसके बाद भी डर रहे हैं लैपटॉप खरीदने से, उनके लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपका बजट कम है, मेरे पीसी बिल्ड के वीडियो देखो, आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत शायद नहीं है, लेकिन अगर आप लोग देखना चाहते हो नॉलेज के लिए तो देख सकते हो, ठीक है। पहला लैपटॉप, इसका लिंक खोलूंगा, मैंने प्रोज एंड कॉन्स लिखे हुए हैं, मैं ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं खींचूंगा वीडियो को। आप लोगों को सिंपली बताता हूँ कि ये जो लैपटॉप है ये सिक्सटी नाइन नाइन नाइन्टी का मिल रहा है, ठीक है। देखो मैं पर्सनली एच पी को यूज़ करता हूँ काफ़ी टाइम से और मेरे हिसाब से इनकी सर्विस अच्छी है। एच पी मैं शुरू से क्योंकि यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पर ये वाला जो लैपटॉप है इसमें थर्टी फिफ्टी आता है, थ्री थाउजेंड सीरीज के ग्राफिक कार्ड्स रियली बहुत बढ़िया है, मैं आपको बता रहा हूँ, आप मेरी बात यहाँ पर मान सकते हो। अब यही लैपटॉप सोलह पचास में भी आता है, ठीक है, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। यही लैपटॉप सोलह पचास में भी आता है, सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक कार्ड में भी आता है। वो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, ये रहा, ये रहा, ये, ये रहा, ठीक है। और इसके रिव्यूज़ ज़्यादा हैं क्योंकि उस टाइम पर थ्री थाउजेंड सीरीज़ नहीं आई थी, तो ऐसा होता है कभी कभी रिव्यूज़ अच्छे होते हैं इसलिए क्योंकि इसको बहुत सारे लोगों ने रेट किया, चार हज़ार ने, लेकिन शायद इसको चार हज़ार ने रेट नहीं किया हो और किया भी नहीं होगा। और उसका रीज़न ये है कि ये लैपटॉप इतने लोगों ने ख़रीदा ही नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ फॉर द फैक्ट कि थ्री थाउजेंड सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड्स बहुत बढ़िया है, मैंने इसे बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। अब देखो यहाँ पर आपको डिफरेंस कितने का मिल रहा है, या मैं मैं सिर्फ एचपी के ये दो लैपटॉप आपको बस एक एग्जांपल के तौर पे कंपेयर करके बता रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि एचपी के ही ये दो लैपटॉप में कंपैरिजन है। सिक्सटीन फिफ्टी थर्टी फिफ्टी के किसी भी लैपटॉप को आप अगर कंपेयर करना चाहते हो, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक कार्ड कितने का मिल रहा है, कितने का मिल रहा है, पच्चीस हज़ार के अराउंड मिल रहा है, ठीक है। एम डी कंप्यूटर में तेईस हज़ार का मिल रहा है, ठीक है। अभी मैंने देखा था तो पच्चीस हज़ार का मिल रहा था, ठीक है। डबल फैन वाला आपको पच्चीस हज़ार का मिलेगा, ठीक है। प्राइम ए बी जी बी पे डबल फैन का भी सस्ता मिल रहा है, दैट्स फाइन, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, थर्टी फिफ्टी ग्राफिक कार्ड देखेंगे, थर्टी फिफ्टी ग्राफिक्स कार्ड, ठीक है। और जब आप थर्टी फिफ्टी ग्राफिक्स कार्ड देखोगे तो देखो ये आपको अराउंड कुछ नहीं तो कुछ नहीं तो thirty seven, I don't know ये वेबसाइट के बारे में मुझे ज़्यादा नहीं पता, बट अगर आप लोग अमेजोन से लेते हो फोर्टी थ्री थाउजेंड अराउंड आपका कितना डिफरेंस आ जाता है, करीब बीस हज़ार का डिफरेंस आ रहा है। देख रहे हो आप लोग, बीस हज़ार का डिफरेंस आ रहा है। तो ये बीस हज़ार का डिफरेंस आप लोग को यहाँ पर लैपटॉप्स में दिख रहा है सिर्फ आठ हज़ार के डिफरेंस में। और दूसरी बात ये होती है कि लैपटॉप को आप अपडेट नहीं कर पाओगे। अगर आपने ये खरीद भी लिया ना, ये वाला लैपटॉप, कौन सा, ये वाला लैपटॉप, तो आप इसको अपडेट नहीं कर पाओगे। इसका सिक्सटी फिफ्टी निकल के इतनी आसानी से नहीं कर पाओगे, ठीक है, कर तो लोगे। सिक्सटीन फिफ्टी निकाल के इसमें आप लोग थ्री थाउजेंड सीरीज का ग्राफिक कार्ड नहीं लगा पाओगे। ये पहला फैक्ट हो गया। दूसरी चीज़ ये हो गई कि जब आप लोग रैम देखते हो, यहाँ पर आठ जी बी रैम है, ठीक है, आठ जी बी रैम, इसमें अगर एक आठ जी बी रैम की स्टिक पड़ी हुई है तो आप लोग अगर सोलह जी बी करना चाहते हो तो एक और आठ जी बी की लगा सकते हो, और बत्तीस जी बी करना चाहते हो तो ये याद रखना कि आपकी ये आठ जी बी वेस्ट हो जाएगी, ठीक है, ये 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 वेस्ट हो जाएगी। और फिर फ्लिपकार्ट की कोई सेल भी आने वाली है शायद, पता नहीं, मुझे पता नहीं था इसके बारे में। एनीवेज, ठीक है, तो ये लैपटॉप काफ़ी बढ़िया है, इसमें बैटरी बैकअप एवरेज है इसका बहुत बढ़िया भी मैंने नहीं बोला है क्योंकि ये लैपटॉप पर्सनली मेरा एक कज़न यूज़ कर रहा है और उसने मुझे इसका रिव्यू दिया। इसकी डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, गेमिंग के लिए बहुत बढ़िया है, और इस दो स्लॉट्स हैं इसमें रैम के, एच डी डी का स्लॉट है तो आप लोग जो है एस एस डी अलग से लगा सकते हो, और आज की तारीख में एस एस डी मस्ट है। किसी भी लैपटॉप में आपको अगर एस एस डी नहीं मिलती है तो आप लोग अलग से भी लगा सकते हो, बस स्लॉट देख लो, अलग से लगाओगे तो आप लोग यकीन नहीं मानोगे बहुत सस्ती पड़ेगी आप लोगों को एस एस डी। और एस एस डी भी अगर खरीद रहे हो तो कोई पुरानी एस एस डी मत खरीदना, एस एस डी की स्पीड देख लेना, कम से कम कुछ नहीं तो आपकी तीन हज़ार एम बी पी एस की स्पीड उसमें होनी चाहिए। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको वो बातें बताऊँगा जो कि शायद आप लोगों को इतनी आसानी से, मतलब मैंने सालों में जो सीखी हैं वो आपको बताऊँगा। देखो, अगर आप एट सिक्सटी ईवो खरीद लेते हो ये सोच के कि यार ये भी, ये भी पाँच सौ जी बी की है, ढाई सौ जी बी की है और सस्ती है, तो आपको पता है इसकी, ये अमेज़न की स्पीड दिखा रहा हूँ आपको, जो ये अमेज़न क्लेम कर रहे हैं, अमेज़न नहीं सैमसंग क्लेम जो कर रहा है, five fifty, five twenty M B P S, ठीक है। और अगर आप लोग डब्ल्यू डी की लोगे या फिर W D two fifty G B S S D, ठीक है, अगर मैं ढाई सौ जी बी की डब्ल्यू डी की एस एस डी आप लोगों को दिलवाऊँ तो आप लोग यहाँ पर देखो यही एस एस डी में आपको कितनी स्पीड देखने को मिल रही है, नौ सौ पचास एम बी पी एस, ठीक है, चौबीस सौ एम बी पी एस, ठीक है, रीड स्पीड आपको चौबीस सौ एम बी पी एस मिल रही है, कहाँ पाँच सौ कहाँ चौबीस सौ, तो फ़र्क पड़ता है, ठीक है। एडिटिंग अगर आप लोग कर रहे हो, वीडियो एडिटिंग और एंड्रॉयड डेवलपमेंट कर रहे हो, देखो फ़र्क पड़ता है, ठीक है, पड़ेगा फ़र्क। और मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, तो ये हो गई एक बात, बाकी प्रोज एंड कॉन्स आप लोग पढ़ लोगे, ये सब आपके समझ में आ जाएगा, ठीक है। बस मैं जो मिसलेनियस चीज़ें हैं वो आप लोगों को बताना चाहता हूँ। दूसरा लैपटॉप है Lenovo IdeaPad Gaming Ryzen five, ये थ्री थाउजेंड सीरीज़ का लैपटॉप है जिसमें मतलब थ्री थाउजेंड सीरीज़ का जी पी यू लगा हुआ है, और थ्री थाउजेंड सीरीज़ का जो जी पी यू है मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है, ये सीरीज़ बहुत बढ़िया है। और मैं क्यों बोल रहा हूँ, मैं कैसे बता सकता हूँ बढ़िया है, यार मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, three thousand thirty fifty T I laptop use कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और बिलीव मी सोलह पचास से बहुत बढ़िया है, कहाँ सोलह पचास कहाँ थर्टी फिफ्टी टी आई. मैं तो कहूँगा कि आप टू थाउजेंड सीरीज़ को भी भूल जाओ, थ्री थाउजेंड सीरीज़ के जी पी यूज़ लेटेस्ट हैं, और कोई चीज़ लेटेस्ट बनाती है कंपनी तो कुछ ना कुछ सोच के ही बनाती है, ठीक है, और मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो मैं तो कहूँगा कि आप लोग कभी भी रिग्रेट नहीं करोगे, और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप थ्री थाउजेंड सीरीज़ का ही ले लो लैपटॉप अगर आपका बजट हाई है तो।
ये हो गई एक बात। इसके बाद एम एस आई का ये लैपटॉप बहुत बढ़िया है, इसमें जो प्रोसेसर है वो तो टेन जेन का है। और मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं कंप्यूटर की स्पेक्स को बात करते हुए। तो देखो टेन जनरेशन का लैपटॉप पुराना नहीं है, अब बारह जनरेशन आ गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि टेन जनरेशन का बेकार हो गया, नहीं, टेन जनरेशन का प्रोसेसर बिलीव मी बहुत बढ़िया है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि अगर आप लोग गेमिंग करते हो या वीडियो एडिटिंग करते हो तो आप लोगों को जीपीयू कम पड़ेगा, सीपीयू आपको पूरा पड़ जाएगा। आई फाइव टेन जनरेशन जो है आपको काफ़ी पड़ेगा सीपीयू, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। और बहुत सारे लोग मैंने देखा है कहते हैं कि फोर के एडिटिंग नहीं हो पाएगी, फोर के एडिटिंग एवरेज होगी, इधर उधर से स्पेक्स देख के रीड करके बोल देते हैं। लेकिन मैं आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने बारह बारह घंटे की वीडियोस फोर के में इनकोड करके डाली हुई हैं, तो मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। एंड्रॉयड इन वन वीडियो जो एंड्रॉयड का कोर्स है हमारा बारह घंटे वाला, उसको मैंने इनकोड किया था फोर के में, तो मैं आपको बता रहा हूँ हो जाता है, ठीक है, बढ़िया हो जाता है। और ये वाले जीपीयू से तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। और रैम भी मैटर करती है, बत्तीस जी बी आप लोग डालोगे तो आपका लैपटॉप टनाटन बन जाएगा। इसमें भी आठ जी बी आप कुछ टाइम तक आठ जी बी चला सकते हो, ठीक है। बत्तीस जी बी तक आप लोग एक्सपेंड करना और उसके बाद आप कुछ भी करो, इसमें मज़ेदार आफ्टर इफेक्ट्स की एडिटिंग कर लो, ब्लेंडर चला लो, या फिर आप लोग डीप लर्निंग कर लो। हो सकता है आने वाले टाइम में और भी अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आ जाएँ। कैड कैम अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो आप लोग वहाँ पर सॉलिड वर्क्स और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि काफ़ी रिसोर्स इंटेंसिव होते हैं, तो वो आप लोग यूज़ कर सकते हो। इसके बाद आसूस का टफ, मैं आसूस का ही अभी लैपटॉप में ही वीडियो बना रहा हूँ और मुझे काफ़ी बढ़िया सस्ता लग गया था आसूस का लैपटॉप बिग बिलियन डे में, इसलिए मैंने आसूस का ख़रीदा, वरना मैं एचपी खरीदता हूँ। और आसूस में भी मैं बता रहा हूँ आपको कोई प्रॉब्लम अभी तक नहीं आई है, लैपटॉप एकदम धमाकेदार है। आसूस की सर्विस भी सुनने में आया है बहुत बढ़िया, हालांकि मुझे ज़रूरत पड़ी नहीं अभी तक सर्विस लेने की आसूस के लैपटॉप की। और यहाँ पर इसमें राइजन सेवन है, आठ कोर का प्रोसेसर है और थर्टी फिफ्टी लगा हुआ है। थोड़ा सा ये महंगा ज़रूर है लैपटॉप, लेकिन मैं आप लोग को बता रहा हूँ वैल्यू फॉर मनी है। सेवेंटी फोर नाइन नाइन्टी का लैपटॉप है। अब आपको यार इतना तो मेरा बजट ही नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूँ अगर आपने इसमें इन्वेस्ट कर लिया ना, वर्थ इन्वेस्टिंग है। और मैं कह रहा हूँ महंगा ही लेना है लैपटॉप। और आप लोग कहोगे यार ये बंदा क्यों हमें महंगा लैपटॉप दिला रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप लोग ये लैपटॉप ले लोगे ना, दस साल के लिए छुट्टी हो जाएगी आपकी। खैर ये तो मैं नहीं कह सकता कि दस साल तक आपकी छुट्टी हो ही जाएगी हंड्रेड परसेंट, मैं एक एक्सपीरियंस के हिसाब से बस आपको बता रहा हूँ। अगर दस साल के बाद आपकी जो एडिटिंग है एट के की करने लग गए आप लोग, या फिर लेटेस्ट से आप गेम्स को ऐसे ऐसे खेलने लग गए जो कि बहुत ज़्यादा रिसोर्स इंटेंसिव है, तो शायद आप लोगों को पूरी ना पड़े, आपको दूसरा लैपटॉप बदलना पड़े। बट मैं आपको बस बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से, दस साल तक ये लैपटॉप काम करना चाहिए, ठीक है, ओपिनियन है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अगले लैपटॉप की तरफ जाऊँगा जो कि है डेल का लैपटॉप राइजन फाइव का। और यहाँ पर इसके प्रोज एंड कॉन्स मैंने लिखे हुए हैं, आप, आपके साथ लिंक शेयर कर दिया जाएगा और आप लोग देख लेना इसको, ठीक है। मैं यहाँ पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, इसका मैंने यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। बस मैं आप लोगों को मिसलेनियस चीज़ें यहाँ पर बताना चाहता हूँ। यह है Dell fifteen seventy two nine ninety का लैपटॉप है, एक बढ़िया लैपटॉप है। इसमें थ्री थाउजेंड सीरीज़ का यहाँ पर ग्राफिक कार्ड है, ठीक है। ये एम एस ऑफिस के साथ भी आता है। और यहाँ पर आप लोग देखो, जो कंपैरिजन है वो आप इस हिसाब से करना कि यार आपको इस लैपटॉप में क्या मिल रहा है, इस लैपटॉप में क्या मिल रहा है, आपको डिस्काउंट कितने का मिल रहा है, ये चीज़ें भी मैटर करती हैं। सारे लैपटॉप्स आप लोग ले सकते हो, ठीक है। अब इन सारे लैपटॉप्स में से आप कंपेयर कर लो और कंपनी सारी अच्छी है। मैं यहाँ पर कोई एचपी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मुझे पता है बहुत सारे लोग हर वीडियो में ही लिखते हैं, लिखेंगे यार एचपी जो है एचपी से स्पॉन्सर्ड है ये वीडियो। अरे नहीं यार, एचपी से स्पॉन्सर्ड नहीं है, अगर होता तो बता देता मैं आप लोगों को। और मैं तो एफिलिएट लिंक्स भी यूज़ नहीं किए हुए हैं यार, तो मैं आपको बस फैक्ट्स बताना चाहता हूँ यहाँ पर। और आप लोग यहाँ पर रिव्यूज़ भी पढ़ सकते हो। देखो यार, रिव्यूज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग पढ़ोगे, जिन लोगों ने ख़रीदा ये लैपटॉप उनके आप लोगों को रिव्यूज़ देखने को मिलेंगे, तो मेरे हिसाब से ये भी बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन होती है। फिर रैम की जहाँ पर बात आती है, अगर आप लोग एट प्लस एट लग, लगी हुई है किसी कंप्यूटर में तो डुअल चैनल पर चलेगी, वो रैम स्पीड थोड़ी हाई होती है, ठीक है। फिर रैम की जो स्पीड होती है वो भी देख लेना, ठीक है। देखो ये चीज़ें आपको दिखाई नहीं जाती हैं, रैम स्पीड कितनी मेगाहर्ट्ज़ है ये आप लोग अगर यहाँ पर देखोगे तो देखो यहाँ पर बताया ही नहीं है इन्होंने, जो कि जो कि गलत है, डेफिनेटली गलत है। यहाँ पर बताना चाहिए कि जो रैम की स्पीड है वो कितनी है, ठीक है। तो ये भी रिसर्च करनी पड़ेगी मुझे कहीं और जाकर, अगर मैं ये मॉडल नंबर सर्च करूँ तो शायद मुझे मिले, ठीक है। डेल जी फाइव अगर मैं इसको सर्च करूँ तो शायद मुझे कुछ देखने को मिले, तो इसकी मैनुअल में आपको देखने को मिल जाएगा। देखो यहाँ पर रैम की स्पीड इन्होंने नहीं बताई है अमेज़ॉन पेज पे, ज़रूर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ से कम ही होगी जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि उतना सही से बताया नहीं है स्पीड, ठीक है। प्रोसेसर की स्पीड बताई है, रैम की स्पीड नहीं बताई है। ऐसा क्यों किया इन्होंने? प्रोसेसर की स्पीड बताई है, रैम की स्पीड कहीं से कहीं तक नहीं बताई, तो वो भी मैटर करती है, ठीक है। बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ का लोगे और अगर two triple six mega hertz का लोगे तो डिफरेंस आएगा, ठीक है, मैं बता रहा हूँ आएगा, ठीक है, मैंने फील किया हुआ है डिफरेंस। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और कोई बात रह गई क्या वो बता देता हूँ। देखो किसी के कहने में मत आओ, ठीक है। कोई कह रहा है कि यार ये बढ़िया है वो बढ़िया है, देखो मैं आपको फैक्ट्स के साथ बता रहा हूँ। Three thousand series graphic card लोगे, देखो इतने पैसे खर्च कर रहे हो थ्री थाउजेंड ग्राफिक सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड ज़रूर लेना, ठीक है। सिक्सटीन फिफ्टी भी उतना बुरा नहीं है, मैंने सिक्सटीन फिफ्टी में भी काम किया हुआ है, सिक्सटीन फिफ्टी भी बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है। फोर के एडिटिंग में शायद थोड़ा बहुत परेशान करेगा आप लोगों को, अगर आप बहुत ही हाई लेवल की फोर के एडिटिंग करते हो तो सिक्सटीन फिफ्टी थोड़ा बहुत परेशान करेगा। फिर हार्ड डिस्क आपकी अगर लगी हुई है कंप्यूटर में डेफिनेटली परेशान करेगी, एस एस डी लगा लो, ठीक है, एस एस डी लगा लो, S S D is worth it. S S D भी लगा रहे हो तो ये देख लेना कि एस एस डी कोई फालतू मत लगाना, स्लो एस एस डी मत लगाना, ठीक है, अच्छी वाली एस एस डी लगाना, उसकी स्पीड देख लेना। कभी कभी लोग कहते हैं यार वन टी बी की नौ हज़ार की यहाँ मिल रही है, अरे यहाँ तो सात हज़ार की मिल रही है, ये वाली ले लेता हूँ, वहाँ देखा स्पीड उसकी पाँच सौ चालीस एम बी पी एस है बस। तो ये, ये चीज़ भी देखना, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और मैं एक बार और पार्ट वाइज देख लेता हूँ क्या क्या चीज़ें मुझे आपको बतानी है। प्रोसेसर हो गया, प्रोसेसर देखो मैं कहूँगा नाइन्थ जेन से पुराना मत लेना, एट जेन आज की तारीख में मत लेना अगर आप लोग एक अच्छा लैपटॉप खरीद रहे हो। नाइन्थ जेन खरीद सकते हो, नाइन्थ जनरेशन इंटेल की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। राइजन में अगर आप लोग जाओगे तो फाइव थाउजेंड सीरीज़ या four thousand series, three thousand series को थोड़ा बहुत अवॉइड करना, अगर सस्ता मिल रहा है तो अलग बात है, वरना अवॉइड करना इतने पैसे खर्च कर रहे हो तो, ठीक है। तो बहुत सारे लैपटॉप्स अभी भी ऐसे बिक रहे हैं जो, जो कि पुराने हैं, जिनमें राइजन का थ्री थाउजेंड सीरीज़ का लगा हुआ है। थ्री थाउजेंड सीरीज़ मतलब जो ये यहाँ पर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड है, वहाँ थर्टी सिक्स हंड्रेड या फिर थर्टी एट हंड्रेड ऐसे लिखा होगा, तो वो थ्री थाउजेंड सीरीज़ का होगा। वो पुराने लैपटॉप्स हैं, पुराने लैपटॉप्स हमें नहीं खरीदने हैं। अगर हमको जी पी यू अच्छा मिल रहा है तो शायद हम लोग इंटेल की टेंथ जेन में भी काम चला लें, नाइन्थ में भी चला लें शायद काम, अगर जी पी यू अच्छा मिल रहा है और रैम वगैरह मिल रही है। एस एस डी अगर लगी लगाई नहीं मिल रही है किसी लैपटॉप में तो स्लॉट देखना, उसमें स्लॉट है क्या, एस एस डी का एम डॉट टू स्लॉट है क्या, अगर है तो you are good to go. आपको नहीं खोलना आता लैपटॉप का पेज पीछे से तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका नज़दीकी कंप्यूटर शॉप वाला आप लोगों को बता देगा, ठीक है, कि किस तरह से खोलते हैं। बताएगा नहीं, कोई लगा के ही दे देगा एस एस डी आपको, बताएगा क्या, वरना आप सीख भी जाओगे यार, कोई बड़ी चीज़ नहीं है लैपटॉप खोलना। मुझे लगता था जब मैं, मुझे अभी भी याद है जब मैं स्कूल में था, मुझे लगता था यार लैपटॉप खोलना तो एक बहुत ही बड़ी बात है। बिलीव मी नहीं है यार, लैपटॉप खोलना कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से नीचे से पेज खोल के आप लगा सकते हो एस एस डी, ठीक है, स्लॉट में डालना है और पेज को कस देना है, ठीक है। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा। ये जो ब्लॉग है इसका लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगा, प्रोज एंड कॉन्स को पढ़ लेना और इसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। उसी के साथ साथ आप कौन सा प्रोग्राम यूज़ करते हो ये भी मैटर करता है। और सारी चीज़ों को साइड में रखते हैं। एक और बात बताता हूँ, फाइनल नोट कि यार इतना मत सोचो, ले लो लैपटॉप, ठीक है। जब हम लैपटॉप लेते हैं तो इतना सोचते हैं, इतना सोचते हैं, बस अगर आपका लैपटॉप इन पाँचों में से आ रहा है ना, ले लो, ले लो, मैं सजेस्ट कर रहा हूँ ले लो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और ये भी देख लेना ये वीडियो आप कब देख रहे हो, ऐसा ना हो कि ये वीडियो आप 2030 में देख रहे हो और ये लैपटॉप देख के 2030 में मुझे आप बुरा भला कह रहे हो, <laughs> ठीक है ना, तो वो चीज़ भी देख लेना आप लोग। अभी रिसेंटली अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो, अगले तीन चार पाँच छः आठ महीने तक, आठ महीने तो शायद मैं सेफली नहीं कह सकता, तीन चार महीने तक, ठीक है, आप लोग ले सकते हो लैपटॉप सेफली। उसके बाद थोड़ा एनालिसिस कर लेना, मैंने कोई लेटेस्ट वीडियो डाला हुआ लैपटॉप पे तो वो देख लेना। तो अभी इस वीडियो को कंक्लूड मैं करना चाहूँगा, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.